जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SG STUDY पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे इंडियन Navy एसएसआर नई भर्ती 2022 के बारे में। जैसा कि आप लोगों को पता है कि आप लोग जो वेट कर रहे हो ना, वो है admit card. Mainly admit card के लिए बहुत ज़्यादा बच्चे जो है, लाखों बच्चे जो है वेट कर रहे हैं कि मेरा एडमिट कार्ड आएगा या नहीं आएगा, क्योंकि मेरा ट्वेल्थ में इतना परसेंट है, ठीक है। मतलब परसेंटेज को लेकर ही आप लोग के दिमाग में मतलब कि चल रहा है बहुत सारे सवाल। आज के इस वीडियो में हम सारा चीज़ पूरा अच्छे तरीके से क्लियर करने वाले हैं कि नेवी जो है आप लोग का एडमिट कार्ड कैसे भेजता है, किस बेसिस पे आप लोग का जो इस बार Navy एसएसआर का एडमिट कार्ड है वो आने वाला है। चाहे गर्ल्स हो चाहे बॉयज़ हो, सबको मैं इस वीडियो में अच्छे तरह से जो डाउट है आप लोग के मन में वो पूरे तरी अच्छे तरीके से क्लियर करने वाला हूँ। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा और एक बार शेयर ज़रूर कीजिएगा। अभी हम सारे स्टेट को कवर करेंगे इंडिया के अंदर जितना भी है। देखो सबसे पहले आप लोग के माइंड में ये चलना चाहिए कि एडमिट कार्ड तो आना ही है मेरे भाई, लेकिन उससे पहले है पढ़ाई। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है आप लोग को पढ़ाई पे। जितना अच्छा तैयारी रहेगा मेरे भाई, एडमिट कार्ड आने के बाद 90% जॉब आपके हाथ में होगा। अब देखो पढ़ाई कैसे करना उसके लिए एक छोटी सी जानकारी आप लोग के लिए है। अगर आप लोग तैयारी कर रहे हो दोस्तों नेवी का, AIRFORCE का, NDA का, आर्मी का, COASTGUARD का, तो एग्जाम टू डिफेंस वॉरियर आप लोग के लिए बहुत बड़ा मौका लेकर आया, बहुत बड़ा सरप्राइज लेकर आ गया है, जो कि अग्नि क्लासेस है। इस क्लासेस में आप लोग को बताया जाएगा कि Navy एसएसआर एमआर का एग्जाम है, आप कैसे क्रैक कर सकते हो, इसमें कैसे सफलता पा सकते हो, इसको कैसे पढ़ना है, सब कुछ आप लोग को डिटेल में बताया जाएगा, जिससे कि आप लोग का अपने माता पिता का जो नाम है रोशन कर सकते हो एग्जाम निकाल के। तो इस क्लास का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। आप लोग कुछ नहीं करना है, लिंक पे क्लिक करके आप लोग क्लास देखोगे, बिल्कुल फ्री क्लास है और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इस क्लास से। तो आप लोग इस क्लास को कल 11 बजे देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। 30 अगस्त कल मंगलवार है, कल ही 11 बजे क्लास चलने वाला, तो इसको जरूर देखेगा, ठीक है। तो आप लोग जाके जरूर देखना। आते अपने टॉपिक पे। अब हम बात करते हैं कि एडमिट कार्ड है कितने परसेंट पे आएगा, ये सबसे मेन टॉपिक है, ठीक है। तो एडमिट कार्ड एसएसआर के लिए जो आता है वो आता है ट्वेल्थ के मतलब कि परसेंटेज बेस पे, और एसएसआर के लिए जो एडमिट कार्ड का Cut-off लगता है वो लगता है ऑल इंडिया मतलब कि बेसिस पे नहीं, मतलब कि हर स्टेट के अलग अलग Cut-off लगते हैं, ठीक है। तो अब जैसे कि मान लो कि बिहार हो गया, ठीक है, तो बिहार का Cut-off जैसे मान लो कि 70 गया, ठीक है, तो यूपी का क्या जाएगा, 70 जाएगा, नहीं, यूपी का अलग जाएगा, वैसे करके असम का कुछ अलग होगा, ठीक है। मतलब सभी स्टेट का Cut-off एसएसआर के अंदर क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं, ऑल इंडिया रैंक पे Cut-off नहीं लगते हैं Navy एसएसआर का। इस बात को आप लोग माइंड में रखिए। अब चलिए बात करते हैं सबसे पहले कि सर मेरा तो बहुत कम परसेंट है, फिर भी हमने फॉर्म को फिलअप कर दिया, मेरा एडमिट कार्ड आएगा। तो आपको मैं बता दूं दोस्तों कि कम परसेंटेज वालों को भी एडमिट कार्ड आएंगे, लेकिन डिपेंड करता है कि आप किस स्टेट से बिलोंग करते हो। आप जिस स्टेट से बिलोंग करोगे वहां पे कितना कट ऑफ जाता है उस पर डिपेंड करता है, वहाँ पर कितने फॉर्म फिलअप होते हैं उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो वो भी मैं अभी आपको अच्छे तरीके से बताता हूँ कौन कौन से स्टेट में जो है कट ऑफ बहुत कम लगते हैं, ठीक है। अब नेवी एडमिट कार्ड कैसे भेजता है, देखो कि हर स्टेट में कुछ सीट बांट देता है नेवी की, इस स्टेट में इतना सीट है, इस स्टेट में इतना सीट है, जो कि हम लोग को पता नहीं होता है, वो गुप्त होता है सीट, ठीक है। इस बात को याद रखिएगा। बस उसी के मतलब कि सीट के बेसिस पर क्या करता है, उस स्टेट में कैंडिडेट का एडमिट कार्ड भेजता है कि इस स्टेट से इतना कैंडिडेट को बुलाना है, ठीक है। तो ये एक गुप्त है जो कि किसी को पता नहीं है। अब देखो कि एडमिट कार्ड कैसे आएगा, पूरा ट्वेल्थ के नंबर पे आने वाला है या पीसीएम जिसको बोलते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ के नंबर पे आने वाला है। तो आपको बता दूं, पहले होता था क्या कि ट्वेल्थ के पूरे नंबर पर क्या होता था, एडमिट कार्ड आता था, लेकिन इस बार नेवी ने बोला है कि क्या करेंगे, इस बार पीसीएम या जिसका केमिस्ट्री नहीं है, अगर बायोलॉजी ले रखा है तो पीसी, पीएमबी, ठीक है, और या बायोलॉजी नहीं लेके कंप्यूटर साइंस लिए तो पीएमसी, ठीक है। तो इन सभी का क्या करेंगे, तीनों सब्जेक्ट का नंबर ऐड होगा और तीनों सब्जेक्ट का नंबर ऐड होने के बाद जो भी परसेंटेज आता है उसी परसेंटेज के बेस पे आप लोग का एडमिट कार्ड क्या होगा दोस्तों, दिया जाएगा। इस बात को आप लोग समझिएगा। तो एडमिट कार्ड आप लोग के तीन सब्जेक्ट पे ही डिपेंड करता है, इन तीन सब्जेक्ट के नंबर पे ही आप लोग का क्या आने वाला है, एडमिट कार्ड आने वाला है। हम बात करेंगे प्रीवियस कट ऑफ क्या गया था नेवी एसएसआर के लिए, और सेम उसी कट ऑफ के अनुसार इस बार भी कट ऑफ रहेगा। इस बात को 100% दिमाग बैठा लो। अब बोलोगे सर पिछले बार तो पूरा नंबर को जोड़ के आया था, इस बार तो तीन सब्जेक्ट के नंबर को ही जोड़ के मतलब एडमिट कार्ड भेजे था, ऐसे कैसे होगा? आपको मैं बता दूं कि समझ जाओ कि जिनका 100% जिस स्टेट से गया मेरे भाई एडमिट कार्ड के लिए कट ऑफ, तो समझो कि उनका नंबर क्या, मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स में कम रहा होगा? नहीं, उतना ही रहा होगा। दूसरा सब्जेक्ट में कम रहा होगा? नहीं, उतना ही नंबर रहा होगा। तो एक दो परसेंट आगे पीछे हो सकता है, लेकिन कट ऑफ सेम जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं जाने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अब कट ऑफ को लेकर कि कितना परसेंट पे एडमिट कार्ड आएगा, ट्वेल्थ में कितना परसेंट आप लोग का रहेगा, तो आप लोग का एडमिट कार्ड है जरूर आ सकता है। चलिए अब उस पर बात करते हैं। सब कुछ को मैंने अच्छे तरीके से क्लियर कर दिया है। एक बार आप लोग इस वीडियो को शेयर कर दो, आप लोग शेयर नहीं करते और कमेंट भी जरूर करना, मैं सबका कमेंट रीड करता हूँ, ठीक है। चलिए आते हैं अपने टॉपिक पर, और सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहाँ पर वेस्ट बंगाल की, ठीक है। वेस्ट बंगाल की बात करते हैं, देखो कोलकाता में जो कट ऑफ लगता है ना, वो लगता है चौरासी पॉइंट फाइव लगा था पिछले बार की कट ऑफ की बात करता हूँ नेवी एसएसआर के लिए। अब देखो कि ये बहुत कम नंबर एक तरह से हम बोल सकते हैं 84.5, जबकि देखो कि नेवी एमआर के अंदर तो 100-100% कट ऑफ जाते हैं, इसमें भी 100% नहीं गए, इसमें 95 ज़्यादा से ज़्यादा जाते हैं, उससे ज़्यादा नहीं जाते हैं, ठीक है। तो अभी 84.5 बहुत कम है और इन स्टेट से 85% है, तो उम्मीद रखो कि आपका एडमिट कार्ड आने का चांस है। अब बताता हूँ सबसे कम कौन से स्टेट के जाते हैं। देखो गुजरात का बता रहा हूँ, ठीक है। गुजरात ऐसा स्टेट है जहां पर नेवी एसएसआर के लिए जो कट ऑफ है ना बहुत कम जाता है मेरे भाई, तिरसठ पॉइंट एट गया था पिछले बार की कट ऑफ की बात करता हूं, लगभग मान लो चौंसठ नहीं तो पैंसठ नहीं तो मान लो सत्तर परसेंट ज़्यादा से ज़्यादा जाएगा, यहाँ पे उतना ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि गुजरात ऐसा एरिया जहाँ पर कंपनी का भरमार लगा हुआ है, यहाँ के बच्चे जो है ना डिफेंस में ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं होते हैं जाने के लिए, तो यहाँ पर फॉर्म कम फिलअप होते हैं, फॉर्म कम फिलअप होते हैं तो क्या होता है, परसेंटेज भी कम जाता है और सबका एडमिट कार्ड आने, आने का चांस होता है, जिनका सत्तर परसेंट पचहत्तर परसेंट होता है, ठीक है, साठ परसेंट पैंसठ परसेंट होता है, ठीक है। तो ये चीज़ होता है, ये चीज़ को आप लोग समझिए थोड़ा माइंड से। अब चलिए बात करते हैं आगे जो स्टेट है, यहाँ पर आप लोग अपना स्टेट का देखते चलना, ठीक है। आगे है यहाँ पर एचपी, एचपी हिमाचल प्रदेश हो गया, हिमाचल प्रदेश का तिरानवे पॉइंट चार गया था। उसके बाद एमपी की बात करते हैं, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के लिए 89.5 गया था। उसके बाद बात करते हैं एपी आंध्र प्रदेश का, आंध्र प्रदेश का जो कट ऑफ गया था वो गया था 96% गया था, आप लोग देख सकते हो बहुत हाई गया यहाँ पर आंध्र प्रदेश का। उसके बाद हम लोग आंध्र प्रदेश के बाद बात करते हैं दिल्ली की, दिल्ली का जो कट ऑफ गया था मेरे भाई वो गया था यहाँ पर आप लोग देख सकते हो 87.8 गया था, कितना 87.8। तो आप लोग देखते चलना, अपना अपना स्टेट का नोट करते चलना। अब चलिए आगे हम स्टेट की बात करते हैं, आगे बिहार की बात करते हैं। तो बिहार का जो कट ऑफ गया था वो गया था 88.6 गया था, 88.6। वही यूपी की बात करते हैं तो यूपी का भी सेम गया था मेरे भाई 88.6। तो यूपी बिहार वाले आप लोग देख लो, कम से कम आपका 90 है तो उम्मीद रखो कि एडमिट कार्ड आने का चांसेस है, ठीक है। ये मैं गर्ल्स और बॉयज़ दोनों को बता रहा हूँ, इतना ही कट ऑफ जाएगा। ऐसा नहीं कि गर्ल्स है तो गर्ल्स पढ़ने में कमजोर होती है, ये सब पहले होता था, अब नहीं है, वो भी बहुत टक्कर में आ चुकी है, तो उन लोग के भी कट ऑफ जो है हाई जाने वाला है, इस बात को याद रखेगा। और सबके लिए कट ऑफ सेम लगेगा, ऐसा नहीं कि गर्ल्स के लिए अलग बॉयज़ के लिए अलग, ऐसा कुछ भी नहीं है, बस स्टेट वाइज रहेगा, स्टेट में चेंजेज होंगे, जैसे बिहार के लिए कुछ और, फिर आ, मतलब गुजरात के लिए कुछ और, ऐसे करके होंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि एक ही स्टेट में गर्ल्स और बॉयज़ के दो कट ऑफ होंगे, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। अब चलिए आगे बात करते हैं हम यहाँ पर हरियाणा का, हरियाणा का बात करते हैं। हरियाणा के लिए जो कट ऑफ लगा था मेरे भाई वो लगा था 93.8, 93 पॉइंट क्या लगा था, 8 लगा था कट ऑफ, आप लोग देख सकते हो। उसके बाद हम लोग बात करते हैं यहाँ पर राजस्थान का, तो राजस्थान के लिए जो कट ऑफ लगा था वो लगा था क्या चीज़, राजस्थान के लिए लगा था कट ऑफ वो लगा था 92.8, ठीक है, 92.8। तो आप लोग नोट करिएगा। आगे चलिए आगे स्टेट की बात करते हैं, आगे हरियाणा, राजस्थान के बाद हो गया असम। असम के लिए जो कट ऑफ लगा था मेरे भाई वो लगा था कितना, वो लगा था सत्तर परसेंट। देखो असम के लिए कितना कम लगा है मेरे भाई, तो आप लोग देख सकते हो। उसके बाद बात करते हैं जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर के लिए जो कट ऑफ लगा था वो लगा था मेरे भाई क्या चीज़, वो लगा था 91.8। तो देखो जम्मू एंड कश्मीर वाले क्षेत्र में भी कितना हाई कट ऑफ गया, आप लोग खुद से देख सकते हो। आगे चलिए बात करते हैं, आगे और भी स्टेट है, तो आगे है केरला, ठीक है। केरला के लिए बात करते हैं तो केरला के लिए जो कट ऑफ लगे थे वो लगे थे यहाँ पर 93%, कितना 93%। उसके बाद बात करते हैं कर्नाटक, ठीक है, किसका, कर्नाटक। कर्नाटका के लिए जो कट ऑफ लगे थे मेरे भाई वो लगे थे 81.2, 81.2% गया था पिछले बार की कट ऑफ, और इसी के समथिंग इस बार भी जाने वाला है। उसके बाद बात करते हैं पंजाब, पंजाब के लिए जो कट ऑफ लगा था मेरे भाई वो लगा था 90%। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर झारखंड का, तो झारखंड के लिए जो लगा था वो लगा था कितना, वो लगा था 84.80 लगा था, ठीक है, ये कट ऑफ लगा था झारखंड के लिए। उसके बाद बात करते हैं ओडिशा का, तो ओडिशा के लिए जो कट ऑफ लगे थे मेरे भाई वो लगा था 84.2, क्या लगा था, 84.2 लगा था। वही महाराष्ट्र की बात करते हैं तो महाराष्ट्र में जो कट ऑफ लगा था मेरे भाई वो लगा था कितना, वो लगा था मेरे भाई 79, ठीक है, 79% जिनका भी था उनका महाराष्ट्र से एडमिट कार्ड आ गया था। अब बात करते हैं हम यहाँ पर यूके, ठीक है, यूके मतलब आप मत समझ लेना लंदन वाला, ठीक है, उत्तराखंड 92% उत्तराखंड के लिए कट ऑफ लगे थे। उसके बाद बात करते हैं तेलंगाना, ठीक है, तेलंगाना का बात करें तो तेलंगाना के लिए जो कट ऑफ लगे थे वो लगे थे यहाँ पर 93.4%, कितना, 93.4% लगे थे। वही बात करते हैं त्रिपुरा का, तो त्रिपुरा के लिए जो कट ऑफ मेरे भाई लगे थे वो 78% लगे थे। बात करते हैं छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के लिए जो कट ऑफ लगे थे मेरे भाई क्या लगे थे, छत्तीसगढ़ के लिए लगे थे वो लगे थे 85%, ठीक है। तो इतना परसेंट जितना भी मैंने अभी बताया कि इस, इस स्टेट के इतना परसेंट है, अगर इतना परसेंट है तो आप लोग 100% उम्मीद रखो कि आप लोग का जो एडमिट कार्ड है वो ज़रूर आएगा नेवी एसएसआर के लिए, चाहे गर्ल्स हो या बॉयज़ हो, क्योंकि गर्ल्स के लिए भी सीट अच्छा खासा है, 500 से कुछ ज़्यादा सीट है, 560 के करीब कुछ सीट है। बाकी फिर जो भी बच जाते हैं 2200 के करीब तकरीबन वो बॉयज़ के लिए सीट है। तो एडमिट कार्ड आएगा कितना, 4 गुना, लगभग 12,000 के तकरीबन एडमिट कार्ड आएगा। तो एसएसआर में आप लोग देखोगे तो वैकेंसी की कमी नहीं, जितना आता था उतना ही मतलब कि वैकेंसी दिया गया, लेकिन एमआर के अंदर कम कर दिया गया, 200 कर दिया 400 से। तो एसएसआर वाले सो टेंशन मत लो, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा जितना बता दिया हूँ। बस आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फोकस पढ़ाई पे करो, ठीक है। और आप लोग चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करना, हर अपडेट नोटिफिकेशन स्टडी मटेरियल के लिए आप लोग, ठीक है। लिंक का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सर्च कर लीजिएगा SG STUDY और ज्वाइन हो जाएगा टेलीग्राम पे जाके, ठीक है, क्योंकि हर अपडेट आप लोग को वहाँ पर देखने को मिलता है। इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, बहुत ज़्यादा बच्चे परेशान है एडमिट कार्ड कितने परसेंट पे आएगा हर बार पूछ पूछ के, तो उन तक पहुँच जाएगा, तो वो अपना तैयारी पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करेंगे और दूसरे वीडियो ना देख के, ठीक है। मिलता है एक और न्यू वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।